Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। jpsc PT GS Paper 1 की क्लास में बहुत बहुत आप सभी का स्वागत है। साथियों, जैसा आप सभी अवगत हैं, एग्जाम आपका 17 मार्च को ही होना तय हो गया है। एडमिट कार्ड के लिए भी आपको लिंक अवेलेबल हो आज से मिल जाएगी। आज 12 तारीख है, आज से आपको एडमिट कार्ड भी मिलना शुरू हो जाएगा। तो क्लासेस में अभी हम लोग क्या करेंगे कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं और जो most very very important questions हैं और उसको सॉल्यूशन करेंगे और वन लाइनर के रूप में इसको सॉल्यूशन करेंगे, ताकि आप कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को अपने नज़रों के सामने कह सकते हैं, रख सके और उसे याद करने में आपको आसानी हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के क्लासेस को। पहला आप प्रश्न देख पा रहे होंगे, जहांगीर को कहाँ दफनाया गया था? मुगल बादशाह जहांगीर को कहाँ दफनाया गया था? लाहौर में। लाहौर में भी पूछा जाएगा कहाँ पर, तो शाहदरा। लाहौर के निकट एक जगह है शाहदरा, इसकी मृत्यु के बाद इसे वहीं पर दफनाया गया था। नेक्स्ट, प्रसिद्ध जैन आचार्य जिसका नाम क्या था पूछा जा रहा है, प्रसिद्ध जैन आचार्य जिसको अकबर ने बहुत सम्मानित किया था, अकबर ने जिसे अपने दरबार में बुलाकर सम्मानित किया था, और वो जैन धर्म के आचार्य कौन थे? तो हरिविजय सूरी, हरिविजय सूरी। नेक्स्ट, लंदन में British East India Company, London में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की जब स्थापना हुई उसमें भारत का बादशाह कौन था? लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का स्थापना कब हुई? 1600 ईस्वी में, ये आपको पता होना चाहिए। तो 1600 ईस्वी में भारत में शासक कौन था? इस समय अकबर थे, क्योंकि अकबर का कार्यकाल 1556, अकबर का कार्यकाल 1556 से 1605 तक है, 1605 तक है। तो इसी दौरान ये 1600 आ गया, तो 1600 में भारत के सब बादशाह कौन थे? अकबर। नेक्स्ट, शाहजहां के शासनकाल में कौन यूरोपीय यात्री भारत आया था? शाहजहां के काल में कौन सा यूरोपीय यात्री भारत आया था? तो शाहजहां के काल में पीटर मुंडी आया था, पीटर मुंडी। अकबर ने दीन ए इलाही जो नया धर्म चलाया था, दीन ए इलाही, कब प्रारंभ किया था? 1582 ईस्वी में। दिल्ली का पुराना किला, अगला प्रश्न है, दिल्ली का पुराना किला किसने बनवाया? तो दिल्ली का पुराना किला शेरशाह सूरी ने बनवाया था। अहमदनगर पर अंतिम रूप से किस मुगल शासक ने आधिपत्य जमाया? अंतिम रूप से पूछा जा रहा है ना, अगर आरंभिक रूप से पूछा जाएगा तो आंसर अकबर हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर कह रहा है कि अंतिम रूप से किस मुगल शासक ने आधिपत्य जमाया, तो जहांगीर ने। अहमदनगर में किसने शाहजहां के नाम से खुतबा पढ़वाया? तो शाहजहां के जो सेनापति थे दाऊद खां, इन्होंने ही शाहजहां के नाम से वहां पर खुतबा पढ़ चढ़वाया था अहमदनगर में, दाऊद खां। औरंगजेब ने किस आधार पर मारवाड़ को मुगल साम्राज्य से में मिलाने का प्रयास किया? औरंगजेब ने क्या किया था? मारवाड़ राज्य को मुगल साम्राज्य में मिलाने का प्रयास किया था। क्यों? इसका कारण था मारवाड़ के राजा जसवंत सिंह पुत्र विहीन ही मर गए थे। मारवाड़ के राजा जसवंत सिंह पुत्र विहीन ही मर गए थे, तो उसने कहा कि नहीं, यहाँ पर प्राकृतिक उत्तराधिकार, उत्तराधिकारी कोई नहीं है, इसीलिए इसे मुगल साम्राज्य में मिला लिया जाएगा। हालांकि बाद में इसका काफ़ी विरोध हुआ और एक कह सकते हैं कि राजपूत इसके खिलाफ हो गए। पानीपत के प्रथम युद्ध में अपने विजय का श्रेय बाबर ने अपनी सेना के किस अंग को दिया? तीरंदाजी को। जी हाँ, तीरंदाजी वाला जो उनका आ, कह सकते हैं विंग था सेना का, बहुत ही जबरदस्त भूमिका निभाई उन्होंने। बाबर ने बारूद का प्रयोग सर्वप्रथम किस युद्ध में किया? बारूद का प्रयोग सबसे पहले भे, भीरा के युद्ध या कहीं कहीं से भे, भेड़ा के युद्ध में किया था, जो कि कब हुआ था? आपका पंद्रह सौ उन्नीस में। पंद्रह सौ उन्नीस में इसी युद्ध में बाबर ने पहली बार बारूद का प्रयोग किया था। बाबर ने खानवा के युद्ध, बाबर ने खानवा के युद्ध के पूर्व जिहाद के साथ साथ तकामी नीति की भी घोषणा की थी। तकामी नीति क्या थी? मुसलमानों से सीमा कर की समाप्ति। एक तकावी या तकामी, कुछ भी नाम मिलता है दोनों में से कोई भी आपको एक ही है, तकावी या तकामी, जो मुसलमानों से कर लिया जाता था, जो सीमा कर था, उसको उन्होंने पहले ही समाप्ति की घोषणा कर दी। इस सीमा मुसलमानों की से सीमा करके समाप्ति की घोषणा कर दी, जिसका नाम क्या था? तकामी या तकावी। अगला, घाघरा के युद्ध में बाबर ने किसको पराजित किया? अफगानों को पराजित किया था, महमूद लोदी और नुसरत शाह को। महमूद लोदी और नुसरत शाह को घाघरा के युद्ध में बाबर ने पराजित किया था। ये कब लड़ा गया था? पंद्रह सौ उनतीस में। ये भी आपको याद रखना है, पंद्रह सौ उनतीस में। पंद्रह सौ इकसठ से पंद्रह सौ सड़सठ, पंद्रह सौ इकसठ से पंद्रह सौ सड़सठ के मध्य अकबर को किस सरदार वर्ग के विरोध का सामना करना पड़ा? इस दौरान अकबर को उज्बेकों का विद्रोह का सामना करना पड़ा, उज्बेकों का। दाऊद खां के विरुद्ध अकबर की सेना का नेतृत्व किसने किया? मुनीम खां ने। दाऊद खां के विरुद्ध अकबर की सेना का नेतृत्व किया था मुनीम खां ने। मनसेरेट, मनसेरेट और एकावीवा को अकबर के दरबार में किसके द्वारा भेजा गया था? यानी फादर मोनसेरेट, इसका पूरा नाम है फादर मोनसेरेट और एकावीवा को अकबर के दरबार में किसके द्वारा भेजा गया था? तो पुर्तगालियों के द्वारा। ये पुर्तगाली थे जो अकबर के दरबार में आए थे।
औरंगज़ेब के उत्तरकालीन यानी अंतिम शासन का वर्णन किस विदेशी यात्री ने किया है? औरंगज़ेब के अंतिम शासक मतलब अंतिम शासनकाल का जो उनका अंतिम फ़ेज़ था, लास्ट फ़ेज़, इसका वर्णन किया है किसने? तो डॉक्टर गेमली करेरी। डॉक्टर गेमली करेरी ने औरंगज़ेब के उत्तरकालीन शासन व्यवस्था का वर्णन किया है। हुमायूं की मृत्यु का समाचार अकबर को कहाँ मिला? उस समय अकबर कलानौर में था। कलानौर में वो युद्ध कर रहे थे, वहीं पर युद्धभूमि में उसे समाचार मिला कि हुमायूं की मृत्यु हो गई है। बाबर ने सर्वप्रथम भारत पर कब आक्रमण किया? 1519 में। और 1519 में कहाँ पर किया था? भेड़ा में। ऐसे को भेड़ा कहा जाता है। और यहीं पर उन्हें पहली बार बारूद का प्रयोग किया था। अकबर के शासनकाल में रानी दुर्गावती के विरुद्ध मुगल सेना का नेतृत्व किसने किया? आसफ खान ने। अकबर के शासनकाल में रानी दुर्गावती के विरुद्ध मुगल सेना का नेतृत्व किया था आसफ खान ने। शेरशाह सूरी कहाँ का था? अफगान था। शेरशाह सूरी क्या थे? अफगान थे। सुलह कुल का क्या अर्थ है? अकबर की जो धार्मिक नीति थी सुलह कुल पर आधारित थी, तो इसका अर्थ क्या होता है? सहनशीलता और सहिष्णुता। सहनशीलता और सहिष्णुता। नेक्स्ट है, किस मुगल बादशाह ने मरते वक्त कहा मैं अकेला आया था और अकेला जा रहा हूँ? मैं अकेला आया था और अकेला जा रहा हूँ, ये कथन है औरंगज़ेब का। नेक्स्ट, हल्दी घाटी के युद्ध के बाद महाराणा प्रताप ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई? महाराणा प्रताप ने राजधानी कहाँ बनाई? चावंड। हल्दी घाटी युद्ध में जब कह सकते हैं कि इनकी पराजय हो गई, जिन्होंने अपनी नई राजधानी बनाई चावंड में। अकबर ने दसाला प्रणाली कब आरंभ की? 1580 में। किसके सहयोग से की थी ये भी पूछा जाता है, तो टोडरमल। टोडरमल के सहयोग से दसाला प्रणाली लागू की थी, जो 1580 में भू राजस्व की प्रणाली थी। नेक्स्ट, किस शासक ने औरंगज़ेब को भारत के सम्राट के रूप में सर्वप्रथम मान्यता दी? औरंगज़ेब को भारत के सम्राट के रूप में सर्वप्रथम मान्यता दिया था फारस के शासक ने। अगला है, मुगल काल में रूढ़िवादी मुस्लिम पुनरुद्धार नेता कौन था? शेख अहमद सरहिंदी, जो अकबर का कह सकते हैं विरोध करता था। अकबर जिस प्रकार धार्मिक सहिष्णुता के आधार पर शासन करने <coughs> वाले शासक के रूप में जाने जाते हैं, इस कारण अकबर के घोर आलोचक थे शेख अहमद सरहिंदी, इसलिए इसको रूढ़िवादी नेता कहा जाए। बैरम खां, बैरम खां की मृत्यु के पश्चात अकबर किसके प्रभाव में आया? महामनगा, जो उनकी आ, कह सकते हैं दाई थी। बेहम बैरम खां की मृत्यु के बाद महामनगा के संरक्षण में आया था। इन्होंने इसका पालन पोषण भी किया था, बचपन से ही देखभाल किया था।
मुगल काल में किसे जागीर नहीं दी जाती थी? धार्मिक व्यक्तियों को जागीर नहीं दी जाती थी। औरंगज़ेब के शासनकाल में अमीन किसकी वसूली करता था? जजिया कर। जो जजिया कर वसूलते थे वह अमीन कहलाता था। तो अमीन किसकी वसूली करता था? जजिया कर का। मुगल साम्राज्य के प्रशासनिक इकाइयां घटते क्रम में क्या थी? घटते क्रम में सबसे बड़ा हो गया सूबा, फिर सरकार, फिर परगना। सूबा हो गया आपका प्रांत, सरकार हो गया जिला और परगना हो गया प्रखंड। मुगलों के अवसान के समय यानी उसके पतन के समय किसने जाटों को राजनीतिक शक्ति के रूप में संगठित किया? चूड़ामन ने। जाटों को राजनीतिक रूप से संगठित करने वाले कौन थे? चूड़ामन। अकबर के दरबार में आने से पूर्व तानसेन किसकी सेवा में थे? रामचंद्र बघेल के सेवा में थे। अकबर के दरबार में आने से पूर्व तानसेन राजा रामचंद्र बघेल के सेवा में थे। ये किसका कथन है? एक मुट्ठी बाजरे के लिए भारत की बादशाहत खो बैठता। यह कथन है शेरशाह सूरी का। जब उन्होंने मारवाड़ पर अभियान चलाया था तो उसको लगा था कि हम तुरंत जीत जाएंगे, और जब जीत नहीं पा रहे थे और एक समय ऐसी स्थिति आई लग रहा था ये पराजित हो जाएंगे, तो इन्होंने एक कथन, इनका स्टेटमेंट आया था, एक मुट्ठी बाजरे के लिए मैं भारत की बादशाहत खो बैठता, मतलब छोटा सा मारवाड़ के लिए मैं पूरे साम्राज्य को ही खो देता। हालांकि अंत में जीत जीत इन्हीं की हुई। चौसा के युद्ध में मुगलों का क्या हुआ? पराजय। चौसा के युद्ध में मुगलों की पराजय हुई। कब हुई थी ये? पंद्रह सौ उनचालीस में। किसके किसके बीच? शेरशाह सूरी और हुमायूं के बीच, जिसमें कि हुमायूं की पराजय हुई थी, यानी मुगलों की हार हुई थी। शेर खां ने शेरशाह की उपाधि कब धारण की? शेर खां जो उसका नाम था, बाद में शेरशाह की उपाधि धारण कर ली। कब? चौसा की जीत के बाद, यानी पंद्रह सौ उनचालीस में। चौसा में जब आ, कह सकते हैं इसकी जीत हुई शेर खां की, तो इन्होंने शेरशाह की उपाधि धारण कर ली। हुमायूं की मृत्यु कब हुई? पंद्रह सौ पचपन में। कैसे हुई? दीन पनाह के सीढ़ियों से गिरकर। किस आयु में हुमायूं को बादशाहत मिली थी? मात्र तेईस वर्ष की आयु में हुमायूं को बादशाहत मिल गई थी। पंद्रह सौ तैंतीस में दीन पनाह नामक नए नगर की स्थापना किसने की थी? हुमायूं ने, और इसी में उसकी मृत्यु भी हुई। चौसा का युद्ध किनके बीच लड़ा गया? हुमायूं और शेर खां, शेरशाह के बीच। तो ये था साथियों आपका JPSC PT GS paper one के का क्लास, जहां पे हम लोगों ने प्रीवियस ईयर और मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखा, जो कि आपके एग्जाम्स में हूबहू लड़ेंगे। सीधे प्रश्न आपका कह सकते हैं क्वेश्चन पेपर में छपे हुए मिलेंगे। इसी प्रकार आगे भी क्लासेस जारी रहेगी और बस आप प्रैक्टिस सेट के रूप में ऐसे ही आपको सॉल्यूशन कराने का प्रयास करेंगे एग्जाम तक, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने जो आपने अब तक पढ़ा है उसको रिकॉल कर सकें और अपने एबिलिटी को भी चेक कर सकते हैं इसी माध्यम से। Thank you, thank you very very much for watching this video और connecting to Exam Fighter number one.